हेलो फ्रेंड्स आई होब एवर्वन विल बी गुड इन दिस वीडियो वी विल डिस्कॉस इन डिटेल्स वाट इस ड्रॉप्शी इस और इट्स प्रेवेंशन और इट्स ट्रेट्मेंट ड्रॉप्शी एक बिमारी नहीं ये कंडीशन है जो इनफेक्शन या लीवर के सही तरीके से कामना करने पर होती है इसमें मचलियों का जो इस्टॉमक होता है उसमें लिक्वीर वियामा हो जाता है जिससे इस्टॉमक फूला हुआ या सूजा हुआ दिखाई देता है ड्रॉप्शी सब्द ड्रॉप्शी फ्रेंज में एक सब्द है हाई ड्रॉप्श से निकाला है जिसका अर्थ होता है पानी इस रोग का जनक जिवाडू है इस रोग को विज्ञानिक भासा में बैक्ट्रियल होमोलेजिक सेपेटेस्मिया कहते हैं मौश फिशिस विद इस प्रॉब्लम कैन सर्वाइब अनली 2-3 वीक्स बट सम्टाइम्स एज मैनी मन्स मतलब जाते जो मचलिया होती है दो से तीन वीक्स तक सर्वाइब कर जाती है और कभी-कभी महिने भी सर्वाइब कर जाती है डॉपसी है यह मीठे पानी में पाई जाने वाली मचलियों में जादा होता है जिसे मिरगल, कतला, रो, बिरगे, कोई, आदी अब हम बात करते हैं डॉपसी की सिम्टम्स की अगर मचलिय का पेर फूर रहा है तो हम यह नहीं कह सकते कि इसमें डॉपसी की सिकायद है इसके लिए हमें दुस्से सिम्टम्स भी देखने होंगे जैसे इसकल का निकलना, उबरी हो यांके, पीला गिल, सांस का बढ़ना, गुदा का सूजना, पंग का लाल होना, यह सब अब देखते हैं उनके पेट क्यों सूच जाते हैं मचली के जो इंटरनल पार्ट्स होते हैं, वो सूच जाते हैं और काम करना बंद कर देते हैं जिससे उनके लेवर और गिल से पानी बहान निकल पाता और वो अंदरी जमा हो जाता है हम स्केल की बात करें तो जो इंटर्नल सुजन के करण मश्रश जब फूलती है तो जो उनके स्केल होते हैं वो सरीर के उपरी भागों पे दिखने लग जाते हैं बल्जिंग आये, बल्जिंग आये जब होती है जब उनके आँकों के नीचे तरल लिक्विड जमा हो जाता है उनके आँके बहार आजाती है पीला होना, जब उनके बाडी के अंदर लिक्विड ज्यादा जमा हो जाता है, तो जो गिल होते हैं, वो फैल जाते हैं, जिससे उनके जो गिल होते हैं, वो हमें पीले दिखाई देने लग जाते हैं, सांस लेने की स्पीड तेज हो जाती है, क्यों? क्योंकि जब उनकी गिल क को ज़्यादा महत करने पड़ती है जिससे बार बार सास लेते रहते हैं सोलो एनस जब लिक्विड मस्ली के इंटेस्टाइन में जमा हो जाता है और बहां नहीं निकल पाता है जिससे उनके एनस में सूजन हो जाती है और रेड दिखाई देने लग जाते हैं अगर हम बात करे स्कीन और फिंस का रेड होना जब उनके बाड़ी में लिक्विड जमा हो जाता है तो उनका स्रीफ फैलता है फैलें जो उनकी वैसल्स होती है कमजोर वैसल्स होती है उपढ़ जाती है उनके फटने से खून बाहर आता है उनके जो बाड़ी होती है और रेड दिखने लग सब्सक्राइब कारण होता है अगर इसमें पानी की गुड़पता खराब हो वाइरल संक्रमण हो पानी किस्तिति इम में अचानक बदला हो जाता है और तनाओ के वैसे ये बिमारी मसलियों में हो जाती है अब हम ट्रेटमेंट के बात करते हैं किनका इलाज किया जाए डॉपसी अपने आप में ज्यादा एक्टिव नहीं होती है लेकिन अगर इनका जल्दी से ट्रेटमेंट नहीं किया गया तो इस टैंक में या तलाब में अन्य मसलियों पर भी निगेटिव एफेक्ट डाल सकते ह को डॉपसी के सिंटम जिखते हैं तो आप पांस मिलिग्राम केमनोफोर में दो मिनिट तक मसली को डूओ कर रखना है और यह रेगलों दो से तीन दिन करना है इसे मशलियों में काफी असा देखेगा और इसमें मशलियों को इस्ट्रोपेटोमाइसीन केलरोमाइसेटीन और और ऑक्स्ट्रा ट्राइसी क्लीन भी दे सकते हैं खाने मिलाकर या इंग्जेक्शन के थुरू इसे मशलियों में काफी सुधार देखने पर मिलता है अगर इस यह उपाय करने के बाद भी मशलियों ठीक नहीं होती है तो इंफेक्ट्री मशलियों को तलाब से अटाए या डिस इंफेक्टिट करना चाहिए 100 किलोग्राम हेक्टर के साथ हर पंदा दिन पर आपको बुझा हुआ चुना तलाब में डालना चाहिए अब इसका प्रवेंशन करने के लिए हमें क्या करना चाहिए हमें रेगलर यह टैंके पानी को एक्जमाइन करना चाहिए रेगलर प फीट ना करे कभी भी